Hello students, empirical institute के इस simplification सीरीज़ में यह है टेस्ट नंबर सात का पार्ट नंबर दो का एक्सप्लेनेशन। तो चलिए इस पार्ट नंबर दो के एक्सप्लेनेशन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि a बराबर सोलह तथा b बराबर पाँच है तो इस संक्रिया का मान ज्ञात करिए, जो कि है a square plus B square plus A B बराबर में A cube minus B cube. यह क्वेश्चन SSC और रेलवे की EXAM में बहुत आयत में पूछा जाता है, तो आप ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को कैसे करना है। देखिए ये ये जो संक्रिया है ये एक प्रकार का फॉर्मूला है, जो कि होता है ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब बराबर में A minus B into A square plus B square plus A B. इस प्रकार से इसे और सरल करके हम लिखें, जो कि इस स्वरूप में दिया गया है, तो ये यहाँ पर इस प्रकार से लिखा गया है A square plus B square plus A B divided by A cube minus B cube, यानी कि ये A cube minus B cube जो है ये बटे में आ गया है, तो ये वाली राशि इस तरफ बटे में आ जाएगी एक के, जो कि हो जाएगी ए माइनस बी। इसका मतलब हमें मान निकालना है एक बटा ए माइनस बी का, तो ये इस प्रकार से सरल हो जाता है। अब हमें दिया गया है ए का मान सोलह है, जो कि हम यहाँ रखेंगे, और बी का मान पाँच है। इस प्रकार से इसे सॉल्व करने पर एक बटा ग्यारह इसका आंसर आएगा। तो इसका आंसर होगा बी ऑप्शन एक बटा ग्यारह। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ये फॉर्मूले आप याद कर लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सातवां, यदि संक्रिया a minus x upon A plus two A minus x upon two A बराबर में three A minus x upon three A है, तो x का मान ज्ञात करिए। देखिए x का मान कैसे ज्ञात करेंगे, इसे हमें सॉल्व करना होगा। चलिए शुरुआत करते हैं। A माइनस एक्स अपॉन में a प्लस में two A minus x upon में टू ए बराबर में three A minus x upon three A. अब इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इन दोनों संक्रियाओं का एलसीएम ले लेंगे, जो कि हो जाएगा टू ए। इस प्रकार से हम यहाँ पर जब हम इसका एलसीएम लेते हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि नीचे लिखी हुई यदि अचर संख्या ए जैसे यहाँ दिख रही है, इसके साथ में इनका एलसीएम होगा जो इसका गुणज होता है, यानी बड़े गुणज वाली संख्या ही एलसीएम होती है। तो ये टू ए आ गया। अब इस ए को यदि आप टू ए से डिवाइड करेंगे तो टू बचेगा। इस टू को ऊपर वाली संख्या के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, two multiplied by A minus x plus में ये टू ए से ये टू ए कैंसिल हो गया तो वन बचेगा, जो कि ऊपर आ जाएगा टू ए माइनस एक्स। इस प्रकार से three A minus x upon three A, ये यहाँ पर ऐसा का ऐसा लिखा आएगा। अब आप एक काम करें कि यहाँ पर इसे सॉल्व कर दे, तो ये अंदर दो का गुणा हो जाएगा, तो ये आ जाएगा दो ए माइनस दो एक्स प्लस में दो ए माइनस एक्स अपॉन में टू ए।
बराबर में three a minus x upon three a. अब देखिए, अब इस टू ए को इस टू ए के साथ में जोड़ देंगे तो ये फोर ए आ जाएगा। ये माइनस टू एक्स को एक्स के साथ में माइनस के साथ में जोड़ेंगे तो माइनस माइनस ये हो जाएगा थ्री एक्स अपॉन में two a is equals to three a minus x upon में थ्री ए। अब देखिए यहाँ पर ये ए से आप ए कैंसिल कर सकते हैं क्योंकि बराबर के दोनों तरफ एक ही अचर या चर राशियाँ कट जाती है, तो ये ए से ए कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर आ जाएगा four a minus three x divided by two is equals to three a minus x divided by three. अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में ये तीन गुणा हो जाएगा ऊपर वाली राशि से, तो मैं सीधे गुणा कर दे रहा हूँ। बारह ए पहले तीन का गुणा चार में करेंगे, फिर माइनस लगा करके तीन का गुणा तीन में करेंगे, नौ एक्स बराबर में। अब ये दो का गुणा आप इधर ऊपर की तरफ राशि में गुणा करेंगे तो पहले दो का गुणा तीन में होगा, तीन दूनी छः ए, और फिर दो का गुणा एक्स में होगा तो माइनस दो एक्स। इस प्रकार से हमारे पास जो इक्वेशन आई है वो ए और एक्स वाली आई है। अब यहाँ पर आप बारह ए इस छः एक्स को इस तरफ लेकर के आ जाइए तो हो जाएगा माइनस छः ए, और इस माइनस नौ एक्स को उधर लेकर के चले जाइए तो ये हो जाएगा प्लस नौ एक्स माइनस दो एक्स। इस हिसाब से आप इसको घटाएंगे तो ये घटाने पर आ जाएगा छः ए बराबर में इसे घटाने पर सात एक्स, एक्स का मान आ जाएगा छः ए बटा सात, जो कि ऑप्शन डी पर दिया गया है। तो इस प्रकार से हमने x का मान निकाल लिया इसे सॉल्व करके। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन एक श्रृंखला पर आधारित है और श्रृंखला श्रृंखला में कहा गया है कि गुणनफल इस श्रृंखला का किसके बराबर होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन में से एक सही आंसर होगा। देखते हैं कि ये कैसे करना है। देखिए इसको हम पहले श्रृंखला को खोलते हैं तो यहाँ पर श्रृंखला कुछ इस प्रकार से लिखी गई है, दो एक बटा तीन, फिर अगले ब्रैकेट में है दो ऋण तीन बटा पाँच, फिर अगले ब्रैकेट में है दो ऋण पाँच बटा सात, सो ऑन। इसी प्रकार से चलते हुए हम कहेंगे दो ऋण नौ सौ संतानवे बटा नौ सौ निन्यानवे। अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो देखिए इसको हम पहले सरल कर लेते हैं। तीन का दो से गुणा होगा, तीन दूनी छः, छः में से एक गया तो पाँच बटा तीन आएगा इस स्थान पर। अब इसके स्थान पर क्या आएगा तो गुणा राशि पाँच दूनी दस, दस में से तीन गया तो यहाँ पर बच जाएगा सात बटा पाँच गुणा राशि। इसे सॉल्व करेंगे तो सात दूनी चौदह, चौदह में चौदह में से पाँच गया तो बच गया नौ बटा में सात गुणा में सो ऑन। इसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे तो इसे सॉल्व करेंगे, नौ सौ निन्यानवे को दो से गुणा करेंगे तो आएगा उन्नीस सौ अंठानवे माइनस में नौ सौ संतानवे बटा में नौ सौ निन्यानवे। अब देखिए यहाँ पर ये हमें घटा देना है तो इसके पहले इसको हम यहाँ सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आप गौर करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं कि ये वाला पांच राशि ये पांच राशि से कट रहा है, इसी प्रकार से ये नीचे वाला सात ऊपर वाले सात से कट रहा है। मतलब सीरीज कुछ इस प्रकार से बनाई गई है कि यहाँ पर हर एक नीचे वाली राशि उसके पहले आने वाली ऊपर वाली राशि से कट जाएगी। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ये जो नौ सौ है ये इसके पहले आने वाले नौ सौ निन्यानवे जो ऊपर आएगा उससे कैंसिल हो जाएगा। इसका मतलब सिर्फ ऊपर की तरफ यही राशि बचेगी और नीचे की तरफ ये वाला नौ अगले अंक के नौ से कैंसिल हो जाएगा, तो नीचे की तरफ सिर्फ ये तीन बचेगा। तो इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। उन्नीस सौ अंठानवे को नौ सौ संतानवे से डिवाइड कर, नौ से संतानवे से माइनस करके तीन से डिवाइड कर दीजिएगा। जब इसे आप घटाएंगे तो यहाँ पर घटाने पर आठ में से सात गया तो एक बचता है, नौ से नौ गया तो शून्य बचता है, नौ से नौ गया तो शून्य बचता है और फिर एक बटा में तीन। इस प्रकार से इसका सही आंसर आएगा एक हज़ार एक बटा तीन, जो कि ऑप्शन नंबर सी पर दिया गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये सीरीज समझ में आई होगी। नहीं समझ आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है zero point zero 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 three two की पावर ज़ीरो पॉइंट सिक्स का मान क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन को करते हैं हम। सबसे पहले हम लिख लेते हैं zero point zero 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 तीन बार है थ्री टू की होल पावर ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ध्यान से समझने की ज़रूरत है। यहाँ पर पहले तो हम अंदर की संख्याओं को दशमलव से भिन्न में बदल देंगे। तो यहाँ पर दशमलव जो है वो कितने अंक के पहले है, एक दो तीन चार और पाँच। तो सबसे पहले तो आप बत्तीस लिख दीजिए और बटा में एक के बाद में पाँच शून्य लगा दीजिए। इस प्रकार से आपने इसे भिन्न में बदल दिया। अब इस जीरो दशमलव छः को छः बटा दस लिख दीजिए। अब यहाँ पर इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये दो से कैंसिल हो जाएगा तीन बार और ये दो से कैंसिल हो जाएगा पाँच बार, तो घात आ जाएगा तीन बटा पाँच। अब क्या करेंगे, ध्यान से समझिए, इस बत्तीस को आपको ऐसे स्वरूप में तोड़ना है जो कि सरल अभाज्य संख्या के हो। तो यहाँ पर हम एक, एक काम करते हैं, इस बत्तीस को तोड़ते हैं। तो ये बत्तीस को यदि हम दो से डिवाइड करें तो सोलह बार जाता है, फिर दो से डिवाइड करने पर आठ बार, फिर अगली बार दो सौ से डिवाइड, दो डिवाइड, दो से डिवाइड करने पर चार बार, फिर अगली बार दो से डिवाइड करने पर दो बार और दो से डिवाइड करने पर एक बार। तो इस प्रकार से एक दो तीन चार और ये पांच बार हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, यानी मैंने पांच बार लिखा। इसी प्रकार से यहाँ पर जीरो यदि पांच बार आया है तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा कि दस को हम पांच बार गुणा कर रहे हैं। अब इसका मतलब इसकी घात आप लगा दीजिए तीन बटा पाँच। अब इसे हम यहाँ, इसे मैं यहाँ पर सॉल्व कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर मैं दो की घात पाँच लिख सकता हूँ क्योंकि दो पाँच बार लिखा गया है, तो दो की घात पाँच मैंने यहाँ लिख दिया, बटा में यहाँ पर दस जो है वो पाँच बार आ रहा है, इसीलिए मैं यहाँ पर लिखूंगा दस की घात पाँच और पूरे की घात जो होगी वो तीन बटा पाँच होगी। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर हम जानते हैं कि अंश और हर में जब समान घातें होती है तो उन्हें एक ही घात में लिखा जा सकता है, जैसे कि दो बटा दस पूरे की घात हो जाएगी पाँच और ऊपर की जो राशि होगी वो तीन बटा पाँच, इस प्रकार से पहले से ही था। अब देखिए मैं इस पाँच को पाँच से कैंसिल कर देता हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा दो बटा में दस पूरे की घात तीन। अब देखिए इसे मैं सॉल्व कर रहा हूँ, जो मैंने यहाँ पर एक पाँच को बाहर निकालने के लिए किया था, वही मैं तीन को अंदर ले जाने के लिए कर रहा हूँ, यानी कि दो की घात तीन और बटा में दस की घात तीन आ गया है। तो यहाँ पर दो की घात तीन होता है आठ और दस की घात तीन होता है एक हज़ार। इस प्रकार से जब मैं आठ बटा एक हज़ार करता हूँ तो यहाँ पर आंसर आएगा जीरो दशमलव, क्योंकि यहाँ पर तीन शून्य है नीचे, इसीलिए एक दो और फिर आठ लिखना है। इस प्रकार से दशमलव जो होगा वो तीन अंक के पहले आएगा और आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ, यानी कि इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है करणी के अंदर अंठानवे माइनस करणी के अंदर बहत्तर प्लस करणी के अंदर पचास बटा करणी के अंदर अट्ठारह का मान क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन को हम करते हैं। सबसे पहली बात तो आप इन करणियों का मान पूरी तरीके से नहीं जानते हैं, तो एक काम करें, सबसे पहले इनके अभाज्य गुणनखंडों को निकाल लीजिए। तो अभाज्य गुणनखंड कैसे निकालते हैं, ध्यान से समझिए। यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल आपको सरलतम स्वरूप से सिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर दो से डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ पर दो से डिवाइड करने पर दो चौक आठ और दो नाम अट्ठारह, फिर सात से डिवाइड कर दीजिए, सातों सातों उनपचास और, और फिर सात से डिवाइड कर दीजिए, सात एकम सात। तो इस प्रकार से इसके अभाज्य गुणनखंड हो जाएंगे दो गुणा सात गुणा सात, यानी कि करणी के अंदर अंठानवे को आप लिख सकते हैं दो गुणा सात गुणा सात। अब इस प्रकार से इसे सरल कर दें तो ये दो जो है सात एक बार बाहर आ जाएंगे करणी के और आ जाएगा इसका मान सात करणी में दो। तो इस प्रकार से हमने कहा कि करणी अंठानवे का मान आ जाएगा सात करणी दो। इसी प्रकार से मैं बहत्तर को अब सरल स्वरूप में लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर करणी बहत्तर का जो मान आ जाएगा वो मैं कैसे लिख सकता हूँ, ध्यान से समझिए। करणी बहत्तर को मैं लिख सकता हूँ छः गुणा छः, छः छः छत्तीस होता है और छत्तीस का दुगना बहत्तर होता है। इस प्रकार से ये दो छः बाहर निकल आएंगे तो करणी के अंदर रह जाएगा दो और बाहर आ जाएगा छः। इस प्रकार से बहत्तर करणी बहत्तर का मान हो जाएगा छः करणी दो। इस प्रकार से अगले करणी पचास का हम मान निकाल लेंगे। तो करणी पचास को हम क्या लिख सकते हैं, करणी के अंदर पाँच गुणा पाँच यानी पच्चम पच्चीस और पच्चीस दूना पचास यानी कि पाँच और पाँच ये बाहर आ जाएगा और करणी के अंदर आ जाएगा दो। इस प्रकार से इसका मान हो जाएगा पाँच करणी दो। आगे बढ़ते हैं, इसी प्रकार से करणी अट्ठारह को हम क्या लिख सकते हैं, तो करणी अट्ठारह को हम लिख सकते हैं करणी के अंदर तीन गुणा तीन गुणा दो, तीन तिया नौ, नौ दूनी अट्ठारह। इस प्रकार से इसका मान आ जाएगा तीन करणी दो। अब देखिए हमने सभी के मानों को सरल कर लिया। अब इस, इस ऑपरेशन यानी संक्रिया में इसका मान रख देते हैं। यहाँ पर आ जाएगा करणी अंठानवे माइनस करणी में बहत्तर माइनस प्लस करणी के अंदर पचास बटा में करणी के अंदर अट्ठारह। अब इन सभी मानों को रखते हैं तो करणी अंठानवे का मान था सात करणी में दो माइनस में करणी बहत्तर का मान हमने निकाला छः करणी में दो, करणी पचास का मान हमने निकाला प्लस में पाँच करणी में दो और बटा में करणी अट्ठारह का मान हमने निकाला तीन करणी में दो। अब देखिए सभी ऊपर की तरफ करणियाँ आपको दिख रही है, इन करणी दो को आप बाहर निकाल लेते हैं तो बच जाता है ब्रैकेट में सात माइनस छः प्लस में पाँच और बटा में तीन करणी में दो। अब ये ऊपर की करणी दो से नीचे की करणी दो को आप कैंसिल कर दीजिए। यहाँ पर सात में पाँच को जोड़ेंगे तो बारह होगा और बारह में से छः को घटाएंगे तो छः बचेगा और बटा में तीन। इस प्रकार से इसे कैंसिल करेंगे तो इसका मान आएगा दो, जो कि ऑप्शन नंबर सी पे दिया गया है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा किस प्रकार से हमने इन करणियों के मान को संख्या में बदला और फिर आंसर लेकर के आए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो में आए हुए क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और यदि कोई क्वेश्चन आपको नहीं बन रहा है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगले वीडियोज़ में हम उन क्वेश्चंस को ज़रूर लेंगे। इन वीडियोज़ को देखने के लिए थैंक यू.